जब कोई प्रमुख ग्रही व्यवस्था वक्री हो रही होती है तो उसकी चर्चा एवं फलाफल के क्या संकेत हैं उसे जानना आवश्यक हो जाता है। शनिदेव 29 जून 2024 से वक्री हो रहे हैं, जहां 15 नवंबर 2024 तक शनिदेव वक्री अवस्थाओं में ही रहेंगे। कन्या राशि के महानुभावों के लिए हम ये चर्चा लेकर उपस्थित हुए हैं। कन्या राशि के महानुभावों के लिए पंचमेश और षष्ठेश होकर शनिदेव षष्ठ भावस्थ क्रम में रहेंगे और अब अपने ही मूल त्रिकोण में वक्री हो जाएंगे। सर्वप्रथम ये निवेदन है कि आप अपनी कुंडली में देखिएगा कि शनिदेव की यदि व्यवस्थाएं जन्मकालिक आधार पर वक्री हैं तो फलाफल के साथ में शुभता और अधिक बढ़ती चली जाती है, और यदि शनिदेव मार्गी हैं तो यहाँ कुछ हद तक संघर्षों के संकेत भी समक्ष रहने वाले हो सकते हैं, क्योंकि वर्तमान सिरे में शनिदेव यानी 29 जून से वक्री हो जाएंगे। जन्म पत्रिका यदि कंप्यूटराइज्ड बेस के साथ में बनी हुई है तो आप देखिएगा कि जहां अंश लिखे होते हैं उसके आगे लिखा हुआ होगा व, इसका अर्थ है कि शनिदेव वक्री है। कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो इसका अर्थ है कि मार्गी है। वहीं लग्न और चंद्र कुंडली में भी जहां शनिदेव की व्यवस्थाओं को जिस भाव में दिखाया गया है वहां पर भी ये व का शब्द लिखा हो सकता है। वहीं यदि हस्तरचित जन्म पत्रिका है उसके साथ में यदि प्लस का साइन है लग्न कुंडली अथवा चंद्र कुंडली में जहां ग्रह स्पष्ट दिए हुए हैं तो इसका अर्थ है कि शनिदेव की व्यवस्थाएं वक्री है, कुछ भी नहीं है तो मार्गी। तो यहाँ गौर कीजिएगा कि जब भी कोई व्यवस्था अपने सिरे के साथ में चलती हुई उलट चाल के साथ पुनः चलने लगती है तो वो वक्री मार्ग को अपना लेती है। ऐसे में जब रोग, ऋण और रिपु भाव जो कि उपचय भी है और त्रिक भाव भी है, वहां शनिदेव रहेंगे तो जो फाइनेंशियल बर्डन्स लंबे सिरे से बने हुए थे, आर्थिक भार की वजह से परेशानियां थी, लोगों का सुनना पड़ रहा है, व्यापार में पूरे तरीके से ध्यान नहीं है, अपनी पूरी ही रचनात्मकता को हम ख़त्म कर चुके और उसी अवस्था के बारे में बारंबार सोच रहे हैं कि किस तरह से इस उधारी से मुक्त होकर आगे बढ़ा जाए। यहाँ जो अंतराल आपके लिए इन साढ़े चार महीनों का रहेगा ये अति महत्वपूर्ण हदों को निर्मित करता हुआ कहा जा सकता है, यानी अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स यहाँ स्टेबलाइजेशन के साथ में आपके लिए नज़र आते हैं। स्पष्टता इस बात की है कि जो भी निर्णय आप लेंगे, मान लीजिए कोई भूमि रखी हुई थी वो बेजान की तरफ नहीं जा पा रही थी जिससे कि हम फाइनेंशियल बर्डन से दूर हो पाएँ, ऐसी पोजीशंस यहाँ आपके साथ में बनती है। दूसरे क्रम में जो शत्रु पक्ष लंबे सिरे से हावी थे अब वो धीरे धीरे दूर होने की प्रक्रियाओं के साथ में आ सकते हैं। ये दूसरे लेवल की पॉजिटिविटी है जो क्यूमुलेशन में आपके साथ में कंटिन्यूअस नोट के ऊपर बनी हुई है। आप इस बात को भी अपने साथ में जोड़िएगा कि कफ को रिलेट करते हुए जो इश्यूज लंबे समय से डिस्टर्बेंसेस के साथ में थे या कोई भी सर्जरी की तरफ जाना है जिसे आप लंबे समय से टाल रहे थे, वहाँ पर भी स्पष्ट रूपेण अब बेहतर संकेत हैं आपके लिए, उस और बढ़ते चले जाना व्यवस्थित क्रम रहेगा। परंतु एक निवेदन है कि किसी भी तरीके के पुनः लोन आदि की तरफ जा रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा संभल कर चलिएगा। जो महानुभाव एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में है अथवा आप औषध विज्ञान संबंधी कामकाज में है, किसी भी सिरे में आप इंटेंस रिसर्च संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में भी अपने हस्तक्षेप को रखते हैं, तो इस समय को अत्यधिक बेहतर सिरों के साथ में आप स्वयं के लिए जानने वाले हो सकते हैं। इसके पीछे वजह यह है कि शनिदेव की जो सातवीं दृष्टि है वो द्वादश भाव पर है और तीसरी दृष्टि अष्टम भावस्थ क्रम पर है। भले ही अष्टम भाव इनका नीचस्थ राशि स्थान है, परंतु शनिदेव का स्वयं कारकत्व प्राप्त स्थान है। इसी वजह से ये क्रिस्टल क्लैरिटी आपके लिए रहेगी कि जो भी कार्य विदेश संबंधी स्थितियों में होते हैं, जहां एकांत में एकाग्रता के साथ में मनन करते हुए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाना होता है, वहां बेहतरी। जो जॉब में लंबे समय से आपके लिए ले ऑफ जैसे कंसर्न चल रहे थे, ऐसा कोई एब्रप्ट प्लेस चेंज तो नहीं हो जाएगा या फिर परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट प्लान वगैरह की तरफ तो नहीं डाल दिया जाएगा, ये जो घबराहटें बनी हुई थी अब ये धीरे धीरे हट रही है और वास्तविक तौर के ऊपर आप स्थिरगामिता के साथ में अपनी यात्रा को आगे बढ़ाने वाले रहेंगे। ये मूल मंत्र निर्धारित करके आप ज़रूर गंतव्यशील होते चले जाइएगा। ये स्पष्टता रखने का प्रयत्न करें कि खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु अर्थतंत्र में वृद्धि भी पूरे तरीके से आपके लिए यहाँ पर बनी हुई है। यानी कि खर्च है तो व्यवस्थित तौर पर आपके लिए आमदनी के जरिए भी वैसे ही उपस्थित हैं। देखिए, कोई भी चेंज की ओर यदि आप जा रहे हैं तो डेजिग्नेशन को ज़्यादा महत्व दीजिएगा, क्योंकि कुछ ही महीनों बाद सप्तम भाव में शनिदेव कन्या राशि के महानुभावों के लिए शशि योग निर्मित करने वाले होंगे। उस समय को भी काफ़ी हद तक अद्भुत सिरों के साथ में कहा जाएगा। एक और क्लैरिटी अपने साथ रखिएगा कि पंचम भाव के अधिपति षष्ठेश होकर षष्ठ भाव में वक्री हो जाएंगे। इसका अर्थ यह है कि स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में हमें यहाँ पर लॉन्गर टर्म के इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर फोकस करना है। आप कोई भी ऐसे शॉर्ट टर्म कोर्स की तरफ जाना चाहते हैं जो कि स्टॉक मार्केट के साथ में जुड़ा होता है, वहाँ पर भी पॉजिटिविटी है, परंतु संतान पक्ष के साथ वैचारिक गतिरोध बढ़ सकते हैं। आप अपनी ऊर्जा के साथ में हैं और अगला व्यक्ति पूरे तरीके से उस जुड़ाव के क्रम में नहीं है, तो ऐसी व्यवस्थाओं से स्वयं को आप संभाल कर रखने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा। वहीं स्पेसिफिक क्लैरिटी इस फ्रेम के साथ में भी अपने लिए आप स्टेबलाइज करके रखें कि जो भागदौड़ आपके साथ में बन रही है वो भी पॉजिटिविटी के क्यूमुलेशन को ही आपके साथ स्टेबलाइज करती चली जा रही है। यहाँ पर किसी भी संबंध के साथ में दुराव के क्रम लंबे सिरे से बने हुए थे, तो वहाँ पर भी सुधार के महत्वपूर्ण क्रम आपके लिए अब आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं। ये स्पष्टता रखिएगा कि आप यदि टेक्निकल एजुकेशन के साथ में खुद को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ निर्णय आपके लिए सारगर्भित कहा जाएगा। कोई भी स्थान परिवर्तन के साथ में शिक्षा को आगे बढ़ाने की तरफ जाना है तब भी व्यवस्थाएं बनी हुई। यदि शनिदेव मार्गी हैं और अभी जब वक्री अवस्थाओं के साथ में आ जाएंगे, यानी जन्मकालिक आधार पर मार्गी और अभी जब वक्री हो जाएंगे, तो क्लैरिटी ये रहेगी कि आपके लिए आकस्मिक तौर पर व्यापारिक जीवन में कुछ संघर्ष आ सकते हैं। मैन मैनेजमेंट की अप्रोच में थोड़ी सी स्टिफनेस निकल कर आ सकती है। ये भी गौर कीजिएगा कि कई बार व्यक्ति निराशाओं के उस प्रतिध्वनि के क्रम के साथ में चलने लगता है जिसकी उसे आवश्यकता नहीं है। इसका स्पष्ट अर्थ ये है कि जहाँ पर कोई कार्य 90% तक पूरा हो चुका, मन ने ये कहा कि गलत फहमियों में हो, यहाँ से हटकर कुछ देखने वाले रहो, खुद को व्यवस्थित क्रम के साथ में लेकर चलने वाले रहो, और व्यक्ति बहुत बेहतर काम करता हुआ वहाँ से पुनः मुड़कर आ जाता है। ऐसे एब्रप्ट डिसीजंस के साथ में आप बचिएगा। व्यर्थ के पुरुषार्थ की स्थितियों को अपने साथ रखने से भी आपको बचना चाहिए, क्योंकि शनिदेव की दसवीं दृष्टि मंगल राशि स्थान पर, पराक्रम भावस्थ क्रम पर, वहीं पर देवगुरु भी वृषभ में चल रहे हैं, इनकी दृष्टि भी पराक्रम पर। परंतु जब वक्रगत अवस्थाओं के साथ में शनिदेव हों और पराक्रम को देख रहे हों तो उसमें व्यक्ति के लिए कई बार गफलतें निकल कर आती है, आप उससे बचिएगा। जो अति महत्वपूर्ण संबंध हैं परंतु उनके साथ में अति विश्वास रखने से बचिएगा। ये व्यवस्थित क्रम अपनाकर चलें। वहीं पर आप अपने लिए कंस्ट्रक्शन संबंधी अप्रोच को यहाँ इनिशिएटिव्स के साथ में लेकर चलना चाहते हैं। चतुर्मास की शुरुआत के पहले के सिरे के साथ में कोई भी ऐसा आप इनिशिएशन कर देते हैं तो ज़्यादा बेहतरी आपके समक्ष रहने वाली रहेगी। निरंतर तौर पर हनुमंत उपासना के साथ में स्वयं को आप जोड़िएगा। ये स्पष्टता भी बनाकर रखें कि शनिदेव का वक्रगत आधार आपके लिए यहाँ परिवर्तनों की बेहद क्रमबद्ध व्यवस्थाएं लेकर आ रहा है। यहाँ से संघर्ष रहेंगे, परंतु संघर्ष निरंतर आपको आगे की ओर बढ़ाते चले जाएंगे। स्पष्टता यह है कि शनिदेव का वक्री क्रम आपके लिए भागदौड़ के मध्य भी काफ़ी हद तक आगे के आयाम स्थापित करने वाला रहेगा। तो ये था कन्या राशि के महानुभावों के लिए शनिदेव के वक्री क्रम का पूरा ही चर्चा ब्यौरा। हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।